Very very welcome to all साथियों, Exam Fighter No 1 पे आप सभी का हार्दिक स्वागत है। jpsc PT GS paper 1 की क्लासेस में स्वागत है। पेपर 1 की क्लासेस जहां पे हम लोग इंडियन हिस्ट्री को कवर कर रहे हैं और पेपर 1 में इंडियन हिस्ट्री आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट भूमिका अदा करेगा पेपर 1 में ज़्यादा स्कोर करने में। तो पेपर 1 में इंडियन हिस्ट्री का बहुत ही महत्वपूर्ण सेक्शन मराठा राज्य को हम लोग देखेंगे और इसे वन लाइनर मोड में वन लाइनर मोड में सॉल्व करने का प्रयास करेंगे ताकि आपका सिलेबस भी कंप्लीट हो जाए और आपको बहुत सारे प्रश्न भी मिल जाए जो आपके एग्जाम्स में डायरेक्ट लड़ जाए। तो वैसे ही प्रश्नों के संग्रह के साथ फिर से आज सीरियल नंबर 41 से आप सभी के बीच, और कल जैसे हम लोग 1 से 40 तक मराठा साम्राज्य में कर चुके हैं, 1 से 40 सीरियल नंबर तक वन लाइनर को कल ही क्लासेस में हम लोगों ने कर लिया है। अगर आपने नहीं देखा है तो प्ले लिस्ट में जाकर jpsc PT GS paper 1 type करें और प्ले लिस्ट में आपको क्लासेस मिल जाएगी। हिस्ट्री वाले सेक्शन में जाके आप देख सकते हैं। वैसे पॉलिटिकल साइंस की भी क्लासेस यहाँ पर चल रही है, उसके लिए भी काफ़ी क्लासेस हो चुकी है। और करंट अफेयर्स 3 लेयर से क्लासेस चल रही है आपका, हिस्ट्री, पॉलिटिकल साइंस और करंट अफेयर्स। तो चलिए फिर से हिस्ट्री के क्लासेस में स्वागत है और पहला प्रश्न आपके सामने है ना, शिवाजी का जन्म कब हुआ था? शिवाजी का जन्म कब हुआ था? तो 1627 ईस्वी में। बहुत ही सीधा सा प्रश्न है, बहुत ही कह सकते हैं ये ट्रेडिशनल प्रश्न है, लेकिन आपको याद रखना चाहिए। ट्रेडिशनल प्रश्न जेपीएससी को पूछने का कह सकते हैं आदत है। शिवाजी की माता का नाम क्या था? शिवाजी की माता का नाम जीजाबाई था। क्या था? जीजाबाई। और शिवाजी सबसे ज़्यादा प्रभावित किससे से? अपनी माता जीजाबाई से। उसके कैरेक्टर पर सबसे ज़्यादा प्रभाव पड़ा था उसकी माता का। शिवाजी के पिता का नाम क्या था? पिता की मृत्यु हो गई थी आरंभिक जीवन में ही उनके, तो शाहजी भोसले। शिवाजी के पिता का नाम क्या था? शाहजी भोसले। जीजाबाई के पिता का नाम क्या था? अब जैसे यानी मतलब हो गया शिवाजी के नाना जी, ये कौन हो गया? शिवाजी के नाना जी। जीजाबाई के पिता का नाम, जीजाबाई के पिता का नाम लाकोजी जाधवराव। लाकोजी जाधवराव शिवाजी के माता के पिता थे ना, यानी जीजाबाई के पिता थे। बीजापुर के सुल्तान की सेवाओं के बदले शाहजी भोसले को कहाँ की जागीर प्राप्त हुई? जो शिवाजी के पिताजी थे वह बीजापुर के सुल्तान के यहाँ नौकरी करते थे। बीजापुर के सुल्तान के यहाँ नौकरी करते थे। उनकी सेवाओं से प्रसन्न होकर शाहजी भोसले को बीजापुर के सुल्तान ने एक जागीर दी थी। तो वो जागीर कहाँ की थी? तो पूना की जागीर। पूना की जागीर किसने दी थी? बीजापुर के सुल्तान ने शिवाजी के पिता शाहजी भोसले को। अगला है आपके लिए, शिवाजी को सैन्य शिक्षा किसने दक्ष किया? शिवाजी को सैन्य शिक्षा से किसने दक्ष किया, यानी सैन्य शिक्षा किसने प्रदान किया? दादाजी कोंडदेव। दादाजी कोंडदेव ने उसे सैन्य शिक्षा से किया। आध्यात्मिक से किसने किया था? समर्थ रामदास ने। और सैन्य शिक्षा से दादाजी कोंडदेव ने।
शिवाजी ने अपना विजय अभियान कितनी आयु में प्रारंभ किया? मात्र 19 वर्ष की आयु में। 19 वर्ष की आयु में ही उसने अपना विजय अभियान प्रारंभ कर दिया था। और ये स्टार्ट कब किया था? आपका <clears throat> 1646 में। 1646 में इन्होंने अपना विजय अभियान आरंभ कर दिया था। और उसकी कह सकते इसका जन्म कब हुआ था? 1627 में। तो यानी 19 साल के उम्र में ही इन्होंने अपना विजय अभियान जारी कर दिया था। नेक्स्ट, शिवाजी ने अपना विजय अभियान किस वर्ष शुरू किया? शिवाजी ने अपना विजय अभियान कब शुरू किया? तो 1646 में। 1646 में। अगला है, रामगढ़ के किले का निर्माण किसने करवाया? रामगढ़ के किले का निर्माण शिवाजी ने करवाया था। रामगढ़ के किले का निर्माण किसने करवाया? शिवाजी ने। नेक्स्ट, शिवाजी ने 1656 में किसको जीतकर अपना पुनः अभियान शुरू किया? शिवाजी ने किसे जीतकर, ने किस किले को जीतकर पुनः अपना अभियान शुरू किया? तो जावली के किले को 1656 में जीतकर अपना अभियान को फिर से उन्होंने स्टार्ट किया। नेक्स्ट, औरंगजेब का मामा शाइस्ता खां कहाँ का सूबेदार था? औरंगजेब का मामा शाइस्ता खां कहाँ का सूबेदार था? तो ये दक्षिण का सूबेदार था, जिसकी औरंगजेब के जो मामा थे शाइस्ता खां, इनकी लड़ाई फिर शिवाजी से हुई और शिवाजी ने इसे पराजित किया और इसे भागना पड़ा था। मुगल सूबेदार थे। शिवाजी ने शाइस्ता खां को कब पराजित किया? शिवाजी ने औरंगजेब के जो मामा थे शाइस्ता खां, इसको कब पराजित किया? 15 अप्रैल सोलह को। 15 अप्रैल सोलह को। शिवाजी ने सूरत पर कब आक्रमण किया? शिवाजी ने सूरत पर कब आक्रमण किया था? सोलह में। सोलह में। जयसिंह और शिवाजी के बीच संधि किस किले में हुई? जयसिंह जो कि मुगल सेनापति थे और शिवाजी के बीच एक संधि हुई थी, जिसमें हालांकि शिवाजी की हार हुई थी और शिवाजी को अपने 23 किले वापस मुगलों को देने पड़े थे। तो ये संधि कहाँ पर हुई थी, किस किले में? तो पुरंदर के किले में हुई थी, इसीलिए इसको पुरंदर की संधि कहा जाता है ना। ये कब हुई थी? ग्यारह जून, ग्यारह जून सोलह सौ पैंसठ को पुरंदर की संधि हुई थी पुरंदर के किले में। और यहाँ कह सकते हैं कि एक तरह से यह संधि किस शिवाजी के लिए काफ़ी लॉस भरा था, काफ़ी हानिकारक था, क्योंकि शिवाजी को बहुत सारे अपने क्षेत्र मुगलों को समर्पित करने पड़े थे, बहुत सारे किले समर्पित करने पड़े थे। शिवाजी ने पुनः जैसे सोलह सौ पैंसठ में पुरंदर की संधि हो जाती है, तो पुरंदर की संधि के बाद शिवाजी की स्थिति अच्छी नहीं रहती है ना, वो कह सकते हैं उसमें हार जाते हैं और इसके कारण जयसिंह से हारने के बाद उन्हें बहुत सारे शर्तों के साथ मुगलों को, बहुत सारे मुगलों के शर्तों को मानना पड़ता है, लेकिन शिवाजी हार कहाँ मानने वाले थे। उन्होंने फिर से, शिवाजी ने पुनः मुगल क्षेत्रों पर आक्रमण कब किया? सोलह सौ सत्तर में। सोलह सौ सत्तर में फिर से मुगल क्षेत्रों पर आक्रमण किया और अपने अधिकांश किले को उन्होंने जीत भी लिया, है ना, कमबैक कर लिया। नेक्स्ट, मुगल सेनापति दिलेर खां को शिवाजी ने कब समाप्त किया? मुगल सेनापति दिलेर खां जो थे शिवाजी ने कब समाप्त किया, यानी कब उसकी हत्या कर दी? सोलह सौ चौहत्तर में। सोलह सौ चौहत्तर में दिलेर खां की हत्या कर दी। शिवाजी ने सोलह सौ चौहत्तर में जब दिलेर खां की हत्या कर दी और काफ़ी मुगल एरिया को अपने कह सकता फिर से जीत लिया, तो उन्होंने बड़े ही शान शौकत के साथ सोलह सौ चौहत्तर में क्या किया, अपना फिर से राज्याभिषेक किया। सोलह सौ चौहत्तर में शान शौकत के साथ रायगढ़ में राज्याभिषेक किया और कौन सी उपाधि धारण की? तो छत्रपति की उपाधि धारण की। प्रश्न ये भी पूछा जाता है शिवाजी ने अपना राज्याभिषेक कब कराया? तो सोलह सौ चौहत्तर में। एक प्रश्न यहाँ से बन जाएगा। दूसरा, शिवाजी ने अपना राज्याभिषेक कब कराया? तो सोलह सौ चौहत्तर। और कहाँ कराया? तो रायगढ़। शिवाजी ने अपना राज्याभिषेक कहाँ कराया था? रायगढ़ में। कब कराया था? सोलह सौ चौहत्तर में। और उपाधि कौन सी धारण की थी? राज्याभिषेक के समय छत्रपति की उपाधि धारण की थी। तीन प्रश्न यहाँ से आपको निकल जाएगा। शिवाजी का सबसे महत्वपूर्ण आक्रमण कर्नाटक आक्रमण था, वह किस वर्ष हुआ? शिवाजी का सबसे महत्वपूर्ण आक्रमण कौन सा था? कर्नाटक आक्रमण। यह कब हुआ? सोलह सौ सतहत्तर, सोलह सौ अठहत्तर में, यानी अपनी मृत्यु से बस कुछ ही साल पहले उन्होंने कर्नाटक पर आक्रमण किया। उसकी मृत्यु कब हुई? चार अप्रैल सोलह सौ अस्सी को मृत्यु हो गई। चार अप्रैल सोलह सौ अस्सी को। शिव, जब शिवाजी की मृत्यु हुई तब उसकी उम्र कितनी थी, है ना, तब उसकी आयु कितनी थी? तो जैसा अभी सोलह सौ अस्सी में उसकी मृत्यु हुई और जन्म कब हुआ था? सोलह सौ सत्ताईस में। तो कितनी हो जाती है यहाँ पे? फिफ्टी थ्री ईयर, है ना, फिफ्टी थ्री। तो फिफ्टी थ्री आंसर आपका बन रहा है। नेक्स्ट, शिवाजी का साम्राज्य किन किन राज्यों में फैला था? वर्तमान अगर राज्यों को देखा जाए, वर्तमान में किन किन राज्यों में उसका साम्राज्य शिवाजी का फैला था? तो महाराष्ट्र में था ही मराठा साम्राज्य, इसके बाद कर्नाटक में भी था और वर्तमान तमिलनाडु में। ये तीन राज्य में उनके क्षेत्र फैले हुए थे, महाराष्ट्र, कर्नाटक और तमिलनाडु। नेक्स्ट, प्रशासन में सुविधा की दृष्टि से शिवाजी ने अपने राज्य को कितने भागों में विभाजित किया था? प्रशासन की सुविधा के दृष्टिकोण से शिवाजी ने अपने साम्राज्य को दो भागों में विभाजित किया था। एक को उन्हें स्वराज का, स्वराज मीन्स जहाँ पे उनका खुद खुद डायरेक्ट अधिकार था। स्वराज का दूसरा नाम था मुल्क ए कादिम। स्वराज को और क्या बोलते हैं? मुल्क ए कादिम।
तो दूसरा क्षेत्र था वैसे क्षेत्र, यानी वैसे मुगल क्षेत्र जहाँ से वो चौथ वसूलते थे ना, टैक्स जो वसूलते थे वहाँ पर उनका आधिपत्य था, डायरेक्ट वहाँ पर रूल नहीं करते थे, लेकिन वहाँ पे जो राजशासक हुआ करते थे इनको टैक्स देते थे। तो दो भागों में स्वराज या मुल्क कादिम जहाँ पर उनका खुद का नियंत्रण था, दूसरा वैसे क्षेत्र जहाँ से वो टैक्स वसूलते थे, कौन सा टैक्स? चौथ, पड़ोसी राज्यों से। नेक्स्ट, शिवाजी ने अपने प्रशासन के उच्च पदों पर किसको नियुक्त किया था? शिवाजी के प्रशासन में जितने भी अधिकतर ऊंचे पोस्ट थे वहाँ पर उन्हें हिंदुओं को नियुक्त किया था। नेक्स्ट, जिन स्थानों पर राजकीय भाषा उर्दू या फारसी थी उन्होंने किसे राजकीय भाषा बनाया? यानी शिवाजी ने जहाँ पर पहले उर्दू या फारसी राजकीय भाषा हुआ करती थी वहाँ पर अब उन्होंने मराठी को राजकीय भाषा बनाया। शिवाजी ने रघुनाथ पंडित हनुमंत के निर्देशन में सरकारी प्रयोग के लिए एक शब्दकोश तैयार करवाया, उसका नाम क्या था? शिवाजी ने रघुनाथ पंडित हनुमंत के निर्देशन में सरकारी प्रयोग के लिए एक शब्दकोश यानी डिक्शनरी बनवाया था ना, उसका नाम क्या था? राज व्यवहार कोश। तो राज व्यवहार कोश किसने बनाया था? तो ये बनाया था आपका रघुनाथ पंडित हनुमंत ने। किसके निर्देशन पर? तो शिवाजी के निर्देशन पर। राज व्यवहार कोश याद रखिएगा। प्रशासन को श्रेष्ठ बनाने के लिए शिवाजी ने मराठा साम्राज्य को कितने प्रांतों में विभाजित किया? मराठा साम्राज्य को इन्होंने चार प्रांतों में विभाजित किया था, यानी शिवाजी के काल में उनके साम्राज्य में कुल चार प्रांत हुआ करते थे। नेक्स्ट, प्रांतों को किसमें विभाजित किया गया था? जो प्रांत थे प्रांतों को इन्होंने परगनों में बांटा था, है ना। पहले उसका हो गया साम्राज्य, साम्राज्य को बांटा प्रांत में और प्रांत को बांटा किसमें? परगनों में। साम्राज्य हो गया प्रांत में और प्रांत फिर किसमें हो गया? परगनों में। अब परगनों का विभाजन किसमें किया गया? तो परगना का विभाजन गांव में किया गया। परगना का विभाजन कर दिया गया था गांव में। ग्राम प्रशासन कौन चलाता था? ग्राम का नहीं, जो सबसे छोटा प्रशासनिक इकाई था उसका प्रशासन कौन चलाता था? तो गांव का प्रशासन चलाने के लिए होते थे एक अधिकारी, इसको कहते थे पटेल। गांव का प्रशासन चलाते थे पटेल। शिवाजी ने जागीर प्रथा समाप्त करके अधिकारियों को वेतन किस रूप में देना प्रारंभ किया? जागीर प्रथा यानी जमीन जो दिया जाता था, जमीन का टुकड़ा, वो देना बंद कर दिया और सैनिकों को नगद वेतन, अधिकारियों को नगद वेतन देना प्रारंभ किया। नगद वेतन। शिवाजी के शासन में अधिकारियों के पद नहीं होते थे अनुवांशिक, यानी शिवाजी के शासनकाल में पदों पद जो थे अनुवांशिक नहीं होते थे, वो यानी एक वंश के बाद दूसरा या किसी का अगर पिताजी सा है उसका उसके बेटे को पद मिलेगा ऐसा नहीं था। यहाँ पे योग्यता के आधार पर नियुक्त होते थे, न कि वंशानुक्रम के आधार पर। शिवाजी की राजस्व व्यवस्था किस पर आधारित थी? शिवाजी की जो राजस्व व्यवस्था थी वो किस पर आधारित थी? मलिक अंबर की राजस्व व्यवस्था पर। मलिक अंबर कहाँ के थे? अहमदनगर। मलिक अंबर कहाँ के थे? अहमदनगर। तो अहमदनगर में जो व्यवस्था इन्होंने स्थापित की थी, लगभग मिलती जुलती व्यवस्था शिवाजी ने स्थापित की थी। तो शिवाजी की राजस्व व्यवस्था किस पर आधारित थी? मलिक अंबर की राजस्व व्यवस्था। मलिक अंबर कहाँ के थे? अहमदनगर के। शिवाजी के शासनकाल में सभी जिलों के राजस्व अधिकारियों पर किसका नियंत्रण होता था? सभी जिलों के राजस्व अधिकारियों पर किसका नियंत्रण होता था? सूबेदारों का। शिवाजी के शासनकाल में सभी जिलों के राजस्व अधिकारियों पर किसका नियंत्रण होता था? सूबेदारों का। शिवाजी के समय भूमि को किससे नापा जाता था? भूमि माप की उन्होंने एक इकाई बनाई थी, भूमि माप की इकाई जिसको बोलते थे काठी, है ना। शिवाजी के समय भूमि को किसने, किससे मापा जाता था? तो उसको बोलते थे काठी, यानी भूमि माप की इकाई क्या हो गई? काठी। शिवाजी के शासनकाल में उपज का कितने प्रतिशत भू राजस्व के रूप में लिया जाता था? टैक्स जो था, टैक्स कितना लिया जाता था? भू राजस्व फोर्टी परसेंट, फोर्टी परसेंट टैक्स लिया जाता था। शिवाजी के समय दो प्रसिद्ध कर कौन से थे जो सबसे फेमस कर थे और जिसको लेकर काफ़ी बीच बीच में विवाद भी हुआ था, हुआ करता था? तो चौथ और सरदेशमुखी, है ना। चौथ वसूलते थे किससे? मुगल क्षेत्र से। जो मुगल क्षेत्र थे उनके पड़ोस में उनसे वसूलते थे ताकि वहाँ पर मराठों का आक्रमण नहीं होगा, सुरक्षा कर था। और दूसरा सरदेशमुखी, ये इसलिए वसूलते थे शिवाजी, वो बोलते थे कि हम लोग यहाँ पर वंशानुगत मुखिया हैं, है ना, सरदेशमुख हैं, इसीलिए इस टैक्स को शिवाजी वसूलते थे सरदेशमुख को। दो पहले का सबसे मेन टैक्स थे, उसके बाद अदर टैक्स भी थे लेकिन ये दो सबसे प्रसिद्ध थे, ये काफ़ी प्रसिद्ध टैक्स थे। शिवाजी की न्याय व्यवस्था किस पर आधारित थी? शिवाजी की जो न्याय व्यवस्था थी वह प्राचीन हिंदू कानूनों पर आधारित थी, यानी हिंदू कानून पर आधारित था उनका। गांव में फौजदारी के मुकदमे कौन निपटाता था? गांव में जैसे गांव के अधिकारी हुआ करते थे पटेल, तो गांव में जो भी फौजदारी मुकदमे होते थे उनको वही निपटाते थे। गांव के अधिकारी अपने स्तर से ही से निपटाते थे। और गांव में सबसे प्रमुख अधिकारी कौन थे? तो पटेल, तो पटेल निपटाते थे। शिवाजी के समय अंतिम न्यायालय को क्या कहा जाता था? शिवाजी के समय अंतिम न्यायालय जो सबसे बड़ा न्यायालय था, यानी सुप्रीम कोर्ट कह सकते हैं, शिवाजी के समय का सुप्रीम कोर्ट, उसको क्या बोलते थे? हाजिर मजलिस। हाजिर मजलिस क्या था? एक न्यायालय था। किसके समय? शिवाजी के समय, और सबसे बड़ा न्यायालय था। नेक्स्ट, शिवाजी के पास लगभग कितने किले थे? शिवाजी के साम्राज्य में कुल 280 किले थे। कितने किले थे? 280 किले। तो ये था साथियों आप सभी के लिए JPSC PT GS paper 1 की क्लासेस। पेपर 1 में अभी हम लोग इंडियन हिस्ट्री को पढ़ रहे हैं और इंडियन हिस्ट्री में हम लोग मराठा, मराठा को कवर कर रहे हैं वन लाइनर के मोड में। इसी प्रकार पेपर 1 के लिए पॉलिटिकल साइंस की भी क्लासेस चल रही हैं और करंट अफेयर्स की क्लासेस एवरी संडे आपको मिल रही हैं। आप भी चाहते हैं क्लासेस को ज्वाइन करना बिल्कुल फ्री में जेपीएससी पीटी की तैयारी करना, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल बटन को क्लिक करके आप सारे क्लासेस बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। एवरी मॉर्निंग आपको पेपर 1 और पेपर 2 की क्लासेस मिल जाती हैं। तो आप भी चाहते हैं क्लासेस ज्वाइन करें तो जल्द से जल्द क्लासेस ज्वाइन करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखना, ताकि एवरी क्लासेस नेक्स्ट डे जब भी अपलोड हो एवरी मॉर्निंग आपको नोटिफिकेशन जाए, आप क्लासेस को देख सकें। Thank you, thank you very very much for watching this video and connecting with Exam Fighter No 1.